Good morning students. Students, as we know that today is our computer class, so get ready for this. Students, as we know that जैसा कि हम जानते हैं कि कोर्सेज आर कंप्लीटेड, जो कोर्स है हमारा कंप्यूटर का वो कंप्लीट हो चुका है। तो हम आइए इसके वर्कशीट को करते हैं जो बुक में दिया हुआ है, ठीक है। Worksheet number two, chapter six to nine, six to nine के बीच जो एक्सरसाइजेज जो दिए गए हैं उन्हीं से रिलेटेड है ये सब। तो चलिए करते हैं इसको। नेम द फॉलोइंग, निम्नलिखित के नाम बताइए। पहला है आपका the sorry a word processor program, तो किसे कहते हैं? एम एस वर्ड को कहते हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को कहते हैं। The vertical flashing line on the screen, जैसे स्क्रीन पे ये लाइन फ्लैश करती रहती है वर्टिकल सीधी लाइन, तो इसे क्या बोलते हैं? इंसर्शन पॉइंट कहते हैं, ठीक है। A programming language use to draw shapes and figure figures. एक प्रोग्राम है जो ड्रॉ शेप्स को ड्रॉ करने में और फिगर्स को बनाने में जिस भाषा, प्रोग्रामिंग भाषा का यूज़ होता है उसे क्या कहते हैं? लोगो कहते हैं, ठीक है। उसके बाद है आपका फोर्थ क्या है? A small triangular object on the logo screen. Logo screen पे जो ट्रिंगुलर ये ट्रिंग ट्रिंगल जो ऑब्जेक्ट होता है दिखाई देता है उसे क्या कहते हैं? टर्टल कहते हैं। फिफ्थ है the area of logo screen where the commands are written. उस एरिया को क्या कहते हैं जहाँ पे कमांड्स लिखे जाते हैं, तो उसे कमांडर विंडो कहते हैं, ठीक है। सिक्स है आपका टू पार्ट्स ऑफ टर्टल, तो टू पार्ट्स ऑफ टर्टल क्या है? Head and tail. The way of writing a command, the way of writing command क्या है? हम दोनों ही तरीके से लिख सकते हैं, इसमें लेफ्ट एंड राइट, ठीक है। उसके बाद क्या है? The logo primitive that takes the turtle to the centre of the screen. और लोगो प्रिमिटिव क्या है जो स्क्रीन पर टर्टल को सेंटर में ले आता है, तो क्या है वो? वो होम है, ठीक है। बी में क्या है? Type commands in logo, logo में टाइप करना है कमांड्स को टू ड्रॉ द फॉलोइंग, इन चीज़ों को बनाने के लिए। तो चलिए करते हैं। The extension of M S Word file is, तो इसे किससे दिखाते हैं? डॉट डॉक से, ठीक है। The full form of logo is language of graphic oriented.
Is the area of logo where picture are drawn, ठीक है, वो एरिया जहाँ पिक्चर बनाए जाते हैं तो उसे मेन स्क्रीन कहते हैं। Is a logo prompt किसे कहते हैं? Is a logo prompt तो क्वेश्चन मार्क को कहते हैं, ठीक है। The flat bottom of the turtle is called tail, क्या कहते हैं? जो नीचे लाइन होती है ट्रायंगुलर की, यानी कि टर्टल की, उसे क्या बोलते हैं? तो उसे टेल कहते हैं, ठीक है। सिक्स है आपका the centre of logo screen is called of the turtle. तो लोगो स्क्रीन का जो सेंटर होता है टर्टल का, उसे क्या कहते हैं? होम कहते हैं, ठीक है। Logo was developed by, logo जो है उसे किसे, किसने आविष्कार किया है, किसने सॉरी किसने डेवलप किया है उसको, तो वो प्रोफेसर सेमोर पेपर्ट है, ठीक है। तो ये सारी स्पेलिंग्स आप अच्छे से देख करके कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट पेज करते हैं। नेक्स्ट पेज में क्या है? नेक्स्ट पेज में कुछ शॉर्ट कीज दिए गए हैं, चलिए करते हैं इसको। तो क्वेश्चन सी है write the shortcut key for, तो सेविंग अ फाइल के लिए शॉर्टकट की क्या है? किसी फाइल को सेव करने के लिए कंट्रोल प्लस एस है। फिर सेकंड है ओपनिंग अ फाइल, एक फाइल को ओपन करने के लिए क्या शॉर्टकट की यूज़ करते हैं? तो कंट्रोल प्लस ओ। थर्ड है आपका बोल्ड, तो बोल्ड करने के लिए कंट्रोल प्लस बी। इटैलिसाइज, इसके लिए कंट्रोल प्लस आई, ठीक है। तो ये शॉर्टकट कीज हैं इन कमांड्स के। डी क्या है? Write the full form of, इन सारे जो भी दिए गए हैं इनके आपको फुल फॉर्म बताना है। तो लोगों का क्या होता है, जैसा कि हम लोग पीछे पढ़े हैं, language of graphic oriented. F D का क्या है? फॉरवर्ड है, ठीक है। थर्ड बी के का है बैकवर्ड। फोर्थ क्या है? पी यू, पी यू का है पेन अप। सी एस का क्या है? क्लियर स्क्रीन। सी टी का है आपका क्लियर टेक्स्ट। आर टी का क्या है? राइट, ठीक है। तो ये फुल फॉर्म दिए गए हैं, आप इसको अच्छे से लिख लीजिएगा, ठीक। अब चलिए कुछ वर्ड्स हैं जो कुछ वर्ड्स हैं जो अनस्क्रम्बल करके दिए गए हैं, सही तरीके से नहीं दिए गए हैं, हमें इसे सही तरीके से लिखना है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं पहले में क्या है, B I O R B N, तो हमने इसका क्या बनाया है राइट वर्ड, तो यहाँ पे रिबन होगा R I double B O N, ठीक है। सेकंड है आपका E I W V A T B, तो हमने इसे बनाया है व्यू टैब, ठीक है।
V I E W T A B tab, ठीक है। और ये है आपका I am N A, इसका हमने क्या बनाया है? मेन। और इसका हमने क्या बनाया है? E C E S N R, तो हमने इसका बनाया है स्क्रीन। अब ये है T U E T L R, तो हमने इसे बनाया है टर्टल, ठीक है। उसके बाद ये जो वर्ड दिया गया है क्या है? R M T I P E I S V I, तो हमने इसे बनाया है प्रिमिटिव्स, ठीक है। और इसका हमने बनाया है क्लियर, देखिए L A C E R, तो यहाँ बन सकता है ना C L E A R, और ये स्क्रीन का है R S E C E N, तो हम इसको बनाएंगे S C R double E N, तो ये हो गया ना क्लियर स्क्रीन, ठीक है। चलिए ये थे आपके अनस्क्रैम्बल दिए हुए वर्ड, आपको इसे एक सही तरीके से लिखना है, ठीक है। और स्टूडेंट्स क्वेश्चन एफ जो है, क्वेश्चन एफ में आपको बताना है write commands in logo to draw the following. इन सभी चित्रों को बनाने के लिए, मतलब ये जो भी बनाए गए हैं इसके आपको क्या करने हैं, कमांड्स लिखने हैं इन लोगों में। तो स्टूडेंट्स इसके बारे में हम बात करेंगे क्लासेस में जब हम मिलेंगे, ठीक है। ये आपको मैं समझाना तो चाहती हूँ लेकिन आप समझ तो नहीं पाओगे, हम इसे अच्छे से समझेंगे, ठीक है। तो चलिए ये हम लोग बाद में पढ़ेंगे। और ऊपर जो भी एक्सरसाइज दिए गए हैं आप इसको अच्छे से कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, ये एग्जामिनेशन में भी, भी आ सकते हैं, ठीक है student. Okay bye, have a good day.